नंए इसनलाम ऐलेकुम आज हम उर्द के ट्रिकवाली डाल बनाने जाएं मैथी उर्द के डाल और मैथी बनाने जाएं तो इसके निये हमने अद़ किलो यह दाल लिए धो के रख लिए अभी दोरिए जादा देर निए हदो लेवत आप चाहें तो आदव गंटे पहले भी दो के रख सकते हैं यह अच्छे से फूल जाएगी और सो गिराम के करीब हमने मेथी लिए कट के दो के रख लिए कटोरी में आप देख सकते हैं एक बाउर और भंगार के निया हमने यह आदा टीजपून मेथी दाना लिया और इसे भून के और दर दरा सुके वे तो उन्हें धोगे ही यूज करें और एक बड़े साइस का प्याज लिया यह सब भंगार में जाएगा और यह दो चम्मच हमने टीजपून लाल मिर्च पोड़र लिया आधा टीजपून हल्दी पोड़र है नमक टेस के हिसाप से डालेंगे वैसे हमने एक कर दीजपून नहीं दुना साथ यह यह टोत फूरजपून क्शे भिर्ञे एक प्यक्त में बड़िया और यूचा हमने साली दालेंगे दो चम्मच बाुखिए को यह अहां पर ऊचुका भाइं कर नब दोभ्षण है तो यहीं पहले दसी यहूज दाल देसे आ नि करना है बस जादा इसे कलर चेंज ही नहीं करना है इसका बिल्कुल भी इसे साथ साथ हम इसमें ये नमक को और हल्दी पॉड़र जी डाल देंगे मेरा चाप अपने टेंश के हिसाथ से डालें विल्कुल हम अलग तरीके से बना रहे हैं और बिड़नी भी हमारे चैनल पर दालें आज हम बिल्कुल अलग तरीके से बना रहे हैं शायद आपने इसे बना के खाई नहों तो आप हमारे तरीके से बना के खाके देखिए जरूर आपको भी बहुती अच्छी लगेगी तरीके टमाटर अच्छे से भून गए और नरम भी होने लगें यह आप देख सकते हैं इसका कलर कितना बैटरिन लग रहा है इसने अच्छा लग रहा है इसके साथ साथ हम इसमें मेथी डाल रहेंगे आप चाहें तो सारी चीजे एक साथ भी डाल के रख सकते हैं भंगार ना लगा के तो आप ऐसे भी रख सकते हैं लेकिन इससे मजा और भी अच्छा हो जाएगा एक चमच हम इसमाद अगलासन का पैस भी डाल देते हैं कि देखें एक चमच भरके यह जो डिस्क का चमच होता है डिश में जो डालते हैं वाला एक टेस्पून यह टेबल इस्पून यह डाल दिया हमने इसे भी अच्छे से भून लेंगे आप चाहें तो कदू कस करके भी डाल सकते हैं यह काटके भी डाल सकते हैं एक टेबल इस्पून पाणी डाल देते हैं यह देखिए इस इतने अच्छे के खुशबू आ रही है से और जो हम भूनेंगे तो अधर ग्लस्टन की इसमें से मेल भी चली जाएगी देखिए मसाला अच्छे से बुन गया है और अधर ग्लस्टन का कच्छापन भी दूर हो गया है और इसमें लाने लगा है अब हम इसमें दाल डाल देंगे दाल के हमने पानी निठाल दिया दाल डाल देते हैं यह देखिए दाल डाल दिया हमने सब और इसमें उबाल आना शुरू हो गया है अब चाहने तो इसमें ख़ड़ा जाएगे खड़ी दाल जो बनती है उरत की वह भी बना सकते हैं और हम पतली दाल बनाएंगे लिक्वेट वाली हमें चांबलों से खाना है तो इसमें पानी डाल देते हैं हमने एक पानी डाल देते हैं थोड़ा सा और डालेंगे इसमें हमने एक जग पूरा भर के उपर तक का पानी डाल दिया इसमें अब हम इसमें डखकन लगा देंगे इसका विकर का और एक सीटी तेज आज पर देंगे और फिर हलका कर देंगे तो दस से बारा मिनट के बार फिर दिखाते हैं आपको प्योंकि हमें बिल्कुल दाल को पकते हैं हमने चूला निकर लगए आप देख सकते हैं ताल हमारी बिल्कुल तैयार है लेकिन हम इसमें पानी डालेंगे हमें इतनी गाड़ी नहीं चाहिए थोड़ी से हमें पतली चाहिए आपको यह रोटी के निये बनानी हो तो आप ऐसी ही रखें और ऐसे ही भंगार लगा लें चपाती कूरी या मक्का की रोटी जो भी आप खाते खाना पसंद करते हों बहुत ही अच्छा लगेगा इससे कि इसमें पानी उबाल के रखा है पानी कभी भी कच्छा नडाले पानी हमेशे उबाल के डाले तो हम एक से देड़ गिलास के करें पानी उबलावा डाल देंगे या मनें अच्छा से उबाल रखा है यह जबगे आज तेस करके और इसे पकाएंगे थोड़ा सा इसे हम हलके छोटे चूले पर रख देते हैं इतने भंगार की तैयारी करते हैं जिसे कि हमाई दाल में अच्छे से उबाल आ गिया है और पानी वैसे भी हमने अच्छे से उबाल के डाला था तो इसलिए इसमें इतनी जल्दी उबाल आ गिया और जो डाल में एड़ जाती है वो भी नहीं एड़ेगी अगर चे गरम पानी डालेंगे तो ज्यादा पकाने की जरुवत भी नहीं पड़ेगी यह आप देख सकते हैं इसे अलग रख देते हैं हलकी आज पर यह देखिए द दाल हमारी बिल्कुल तैयार हो गई है दाल का चूला हम बंद कर देते हैं इधर हमने तेल रख दिया है यह देखिए अच्छे से उबाल आ गया और इसमें कुछ नहीं जाएगा बस बंगार लगाना है आप चाहें तो थोड़ी मिर्चे और हल्दी भी डाल सकते हैं बंगा देखिए जीरा हमारा गोल्डन हो गया आप देख सकते हैं तो इसे के साथ साथ हम इसमें प्याद डाल देंगे प्यास के साथ हमने ये दो से तीन मिल चे लिए चागुत वाली ये डाल देंगे इसे गोल्डन करना है प्यास को कीस में हीन्ट कोडा और मेथी दानगा पॉडर ये भी डाल देते ये इससे बहुती हुप लाँ findet अज़ा दाल देंगे प्याद्टा अब पास रोट वह तो आपो डाल सकते हें प्याज अच्छे से गोल्डन हो गई है चूले को बंद कर देते हैं और इसे थोड़ा सा भंगार हम अलग निकाल लेंगे परसे डालने के नहीं है और सब दाल में मिला देंगे अच्छे से दाल में बंगार लगा देते हैं इसे दो सेकंड के निया ताकि जो भी इसके खुश्च्बू होगी महक अच्छे से उसमें डाल के अंदर जज़म हो जाएगी ही कि अछषब होगी पिलिए हम्की मिल्चों के कdoes पत्ते के सब शोच्बू आ रही है ईक्शा ज्च्छी को मिक्स कले टेते हैं अच्छे से निकाल के दिखाते हैं ट्यूमानिरहीं के साथ मिला डेतें अच्छे से और हम ड्रीश में निकाल लेते हैं देखें कितने गाड़ी है इतना पानी डालने के बाद भी है दाल हमारी वह अच्छे से पक गई है और यह इतनी ही होनी चाहिए जादा घुटी वी आप देख सकते हैं दाना दाना दिख राइं गोटा हूँ ऐसे ही होनी चाहिए ऐसे जैसे दाल मुखनी बनती है तो ऐसे जादा गुटी भी अच्छी लगती दाल तो आप हमारे तरीके से आप भी खुश हो जाएंगे और खाने वालों को भी मज़ा आएगा यह कि दाल हमारी बिल्कुल तैयार है विसमें आपने जो भी भंगार रोका था यह डाल देते हैं कि बहुती बैतर इन खुश्बू आ रही है कि चन में मेज रही है खुश्बू इसकी और खाने में भी इतनी अच्छी लगेगी अगर्चे आपको हमाई वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए और अगर्चे आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को कीजिए बेल आइकन दबाईएगा ताकि हम जो भी वीडियो डाले आपके पास सबसे पहले पहुचे इसलिए बेल आइकन दबाना जरूरी है और शेल भी जरूर करिए और आप बना के खाके जरूर देखिएगा आपकी तभी खुश हो जाएगी और खाने वालों को भी बह नहीं रेसिपी के साथ जब तक कहने है अल्ला हाफिज